चाय बेचने वाले लड़के ने क्लियर किया यूपीएससी एग्जाम। इस तरह की हेडलाइन वाली न्यूज तो आपने बहुत सुनी होगी, हर जगह देखा होगा, पढ़ा होगा, सुना होगा, लेकिन आज की हमारी कहानी इससे एकदम उल्टी है। ये कहानी उस लड़के की है जिसने यूपीएससी की तैयारी छोड़कर चाय का बिजनेस शुरू किया और आज देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी उसके आउटलेट्स चल रहे हैं। सिर्फ 26 साल के इस लड़के की Net Worth 10 करोड़ रुपए और कंपनी का annual turnover करीबन 150 करोड़ रुपए का है। असल में मैं बात कर रहा हूं chai sutta bar के Co-founder और CEO anubhav dubey की। और आज की वीडियो में हम आपको chai sutta bar की इसी Inspiring Success Story के बारे में बताने वाले हैं। हमेशा की तरह Startup Analyst पर आपका स्वागत है, जहां हम बिजनेस, स्टार्टअप और एंटरप्रेन्योरशिप से जुड़े वीडियोस बनाते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अनुभव का जन्म उन्नीस सौ छियानवे में रीवा, मध्य प्रदेश के एक मिडिल क्लास परिवार में हुआ। जब वो नाइन्थ क्लास में थे, उन्हें पढ़ाई करने के लिए इंदौर भेज दिया गया और यहीं से ग्यारहवीं कक्षा में उनकी मुलाकात उनके जिगरी दोस्त और chai sutta bar के Co-founder आनंद से हुई और धीरे-धीरे दोनों की दोस्ती गहरी होती चली गई। स्कूल के दिनों के अनुभव और आनंद अपने दोस्तों के साथ मिलकर पैसे इकट्ठा करते और फिर इंदौर की सेकेंड हैंड मार्केट से फोन खरीद कर बाद में उन्हें प्रॉफिट में बेचते थे। यहां से उन्हें अंदाजा हुआ कि वो कुछ ना कुछ बिजनेस तो कर ही सकते हैं, लेकिन क्या करना है इसका आइडिया उन्हें तब नहीं था। आनंद ने अपने एक रिलेटिव के साथ कपड़े का बिजनेस शुरू किया और इधर अनुभव के पिता ने उन्हें यूपीएससी की तैयारी के लिए दिल्ली भेज दिया। हालांकि इस तैयारी में उनका कुछ खास मन वन नहीं लग रहा था, लेकिन इस तैयारी के दौरान सीखी गई कई बातों को अनुभव अपनी सफलता का श्रेय देते हैं। एक दिन जब अनुभव दिल्ली में थे तब उनके दोस्त आनंद का उन्हें कॉल आया कि उनका पुराना बिजनेस रैप अप हो रहा है और इसलिए अब दोनों को मिलकर किसी आइडिया पर काम करना चाहिए और अपना खुद का कोई बिजनेस शुरू करना चाहिए। इतना सुनते ही तुरंत अनुभव दिल्ली से वापस इंदौर आ गए। हालांकि इसके बारे में उन्होंने अपने परिवार से बात नहीं की थी, उन्हें बताया भी नहीं था। इंदौर आकर दोनों ने चाय के बिजनेस की शुरुआत की और अनुभव कहते हैं कि उन्होंने चाय का बिजनेस इसलिए चूज किया क्योंकि इंडिया में पानी के बाद सबसे ज्यादा कंज्यूम होने वाला प्रोडक्ट चाय ही है और इसीलिए इन्हें इसमें बहुत ज्यादा मार्केटिंग भी नहीं करनी पड़ी। साथ ही किसी और बिजनेस की तुलना में इसके अंदर अच्छी खासी सेल्स होने के चांसेस भी ज्यादा थे। बस इसी सोच के साथ 3 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट से इंदौर में खुला chai sutta bar का पहला आउटलेट। क्योंकि अनुभव और उनके साथी यूथ थे, इसीलिए उन्होंने यूथ को ही अपना टारगेट कंज्यूमर रखने का फैसला किया। यहां तक कि chai sutta bar का नाम भी इसी सोच के साथ रखा गया था ताकि ज्यादा से ज्यादा यूथ उनके नाम से अट्रैक्ट हो और जो भी नाम सुने उसके दिमाग में ये नाम स्ट्राइक जरूर करे। इवन वहां का एम्बियंस भी उन्होंने किसी बार के जैसा ही रखा। अच्छा म्यूजिक सिस्टम लगाया, बार की तरह ही कई टेबल्स लगवाए, लेकिन फर्क ये था कि ये एक चाय का बार था। दुकान शुरू करने वाले भले ही 20-22 साल के नौसिखिए लड़के रहे हों, लेकिन ब्रांड के नाम से लेकर दुकान की जगह तक सब कुछ प्रॉपर प्लानिंग के साथ हुआ। इन्होंने अपनी पहली दुकान भंवरकुआं में खोली क्योंकि ये एरिया कोचिंग्स का हब था, इसलिए मोस्टली इनका टारगेटेड क्राउड यहीं पे रहता था। ऊपर से उन्होंने ऐसी दुकान चुनी जो गर्ल्स हॉस्टल के बगल में थी ताकि यहाँ लड़कियां आए और फिर लड़के भी। यकीन मानिए इस तरह की बिजनेस टैक्टिक्स आपने शायद ही पहले कभी सुनी या फिर देखी होंगी। हालांकि किसी भी बिजनेस को सफल बनाने के लिए सिर्फ इतना ही करना काफी नहीं होता है, ये तो खाली एक कदम बस है। इसीलिए इतनी प्लानिंग के बाद भी chai sutta bar में उतनी सेल्स नहीं हो रही थी जितनी दोनों को फाउंडर्स ने एक्सपेक्ट किया था। यहां तक कि ओपनिंग वाले दिन उन्होंने सबको फ्री चाय देने का फैसला किया ताकि फ्री ऑफर की वजह से लोग उनके यहां तो आए कम से कम, लेकिन इसका भी कोई खास फायदा नहीं हुआ। लोग उनसे फ्री में भी चाय लेने को तैयार नहीं थे, क्योंकि लोगों को लग रहा था कि यंग लड़के कहीं चाय के नाम पर कुछ और ना दे दें। और इसके लिए फिर लगाया गया एक और जुगाड़। अनुभव शुरू से ही हॉस्टल में रहते थे, इसीलिए उनके दोस्त बहुत सारे थे, तो उन्होंने अपने सारे दोस्तों को कॉल किया और अपनी दुकान में फ्री चाय ऑफर की। फिर क्या था, दुकान में उनके दोस्तों का जमावड़ा लग गया। सुबह से शाम तक दुकान उनके दोस्तों से ही भरी रहती और ये देखकर आने जाने वाले लोगों को क्यूरियोसिटी होने लगी कि क्या बात है, इस दुकान में तो बड़ी भीड़ रहती है, लगता है ये दुकान चलती बहुत अच्छी है। क्योंकि उन्हें थोड़ी पता था कि ये दुकान जो है वो दुकान वाले के दोस्तों से ही भरी हुई है। और इस तरह भीड़ को देखकर और ज्यादा लोग उनके यहाँ चाय पीने आने लगे। इसके अलावा बाकी चाय वालों से खुद को अलग दिखाने के लिए उन्होंने कुल्हड़ में चाय सर्व करना शुरू किया। हालांकि जब उन्हें पता चला कि कुछ जगहों पर कुल्हड़ भी कॉमन ही है, तो उन्होंने फ्लेवर वाली चाय लॉन्च की, जैसे कि पान, इलायची और चॉकलेट जैसे फ्लेवर। साथ ही कई सारी चीजें उन्होंने अपनी गलतियों से भी सीखी, जैसे शुरू शुरू में उन्होंने अपने मेन्यू में बहुत सारी चीजें इंक्लूड कर दी, जिससे इन्वेंट्री मैनेज करना मुश्किल हो गया था। और इस गलती को बाद में उन्होंने ठीक किया और मेन्यू में सिर्फ वो आइटम्स रखे जिसमें रॉ मटेरियल्स कॉमन हो, ताकि इन्वेंट्री कॉस्ट कम हो और मैनेजेबल भी हो। लेकिन ये सब कुछ इतना करना आसान नहीं था, क्योंकि उनके पास पैसों की बहुत कमी थी और इसीलिए दुकान में रिकंस्ट्रक्शन के समय अपना लेबर चार्ज बचाने के लिए अनुभव और उनके दोस्तों ने मिलकर सीढ़ियों को तोड़ने और सीमेंट आदि मिक्स करने जैसे काम खुद अपने हाथों से किए। यहाँ तक कि chai sutta bar के बाहर जो प्ले बोर्ड आप देखते हैं ना, जिस पर chai sutta bar लिखा होता है, वो भी इसी तरह के जुगाड़ का नतीजा है। दरअसल अनुभव के पास जो भी पैसे थे वो धीरे धीरे खत्म हो रहे थे, यहाँ तक कि उनके पास दुकान का बोर्ड बनवाने के लिए भी पैसे नहीं थे। तभी अनुभव ने अपना इंडियन जुगाड़ वाला दिमाग लगाया और इसी प्ले बोर्ड को कट करके उसमें लाइट्स लगवाकर chai sutta bar का नाम लिखवा दिया। हो गया काम। आज ये बोर्ड ही chai sutta bar की पहचान बन चुका है और आपको उनके हर आउटलेट में ऐसा ही बोर्ड देखने को मिलेगा। इतना ही नहीं, इनके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो मार्केटिंग करने के लिए पैम्पलेट्स या फिर बैनर्स छपवा सके, इसीलिए उन्होंने प्रचार करने का भी इंडियन जुगाड़ निकाला, जहां अनुभव और उनके दोस्त अक्सर किसी मॉल या फिर चौराहे जैसे पब्लिक प्लेस में मिलकर आपस में chai sutta bar के बारे में बातें करते और सर्विसेज की काफी तारीफ किया करते थे, ताकि आसपास के लोग बार बार इस नाम को सुने और क्यूरियस होकर वहां पे आए। अब आपकी जानकारी के लिए बता दें कि chai sutta bar आज भी अपनी पुरानी Marketing Strategy का यूज करता है और किसी भी नए आउटलेट की ओपनिंग वाले दिन चाय और कॉफी फ्री में ऑफर करता है। धीरे धीरे इनकी पॉपुलैरिटी को देखते हुए कुछ बच्चों के पेरेंट्स ने भी उनसे कांटेक्ट करना शुरू किया कि वो उन बच्चों को भी अपने काम में लगा लें। अब यहां से अनुभव को समझ में आया कि अब वो फ्रेंचाइजी मॉडल पर भी काम कर सकते हैं और इस तरह पहला आउटलेट खोलने के महज छह महीने के बाद ही उन्होंने इंदौर से मुंबई तक का सफर तय किया और मुंबई में भी chai sutta bar का आउटलेट ओपन किया और इस नए आउटलेट की ओपनिंग का वीडियो अनुभव ने अपने फेसबुक लाइव पर शेयर किया, जिसे देखकर उनके रिश्तेदार ने उनके पिता को शिकायत की कि आपका लड़का तो चाय बेचता है। असल में अनुभव ने अपने घर वालों को अभी तक इस बिजनेस के बारे में बताया ही नहीं था, बल्कि उनके पिता को तो यही लगता था कि लड़का दिल्ली में यूपीएससी की तैयारी कर रहा है। लेकिन चाय बेचने की बात सुनकर उनको काफी गुस्सा आया और वो अगली ही सुबह इंदौर पहुंच गए। हालांकि दुकान की पॉपुलैरिटी को देखकर वो अनुभव को ज्यादा कुछ नहीं बोल पाए और असल में भारत के अंदर आज भी सरकारी नौकरी को सबसे ज्यादा ऊपर रखा जाता है। लेकिन जैसे जैसे chai sutta bar की पॉपुलैरिटी बढ़ी, उनके पिता का गुस्सा धीरे धीरे ठंडा होता चला गया। आज chai sutta bar के देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी कई आउटलेट दिल्ली, गुजरात, तमिलनाडु, यूपी, राजस्थान, झारखंड और हिमाचल प्रदेश जैसे कई राज्यों और दुनिया भर में करीबन एक सौ पंचानवे शहरों में इनके कुल 450 आउटलेट्स हैं, जिसमें भारत के साथ साथ दुबई और अमेरिका का नाम भी शामिल है। इंडियन लोकेशन के लिए chai sutta bar की फ्रेंचाइजी कॉस्ट 6 से 8 लाख रुपए है, जिसमें 16 से 18 लाख इन्वेस्टमेंट की जरूरत होती है। साथ ही फ्रेंचाइजी पर इनका return on investment on an average 108% है, जो कि काफी ज्यादा हाई है। आज हर दिन इनके यहाँ लगभग 4.5 लाख कुल्हड़ इस्तेमाल होते हैं। 2016 में 3 लाख की कीमत से शुरू हुई ये कंपनी महज 6 साल के अंदर आज इस मुकाम पे है कि 150 करोड़ का साल का रेवेन्यू जनरेट कर रही है। chai sutta bar सिर्फ एक success story नहीं बल्कि हम सबके लिए एक इंस्पिरेशन भी है। chai sutta bar में चाय पिए क्या? तो कैसी लगी चाय? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। बाकी हमारी आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे जल्दी ऐसी ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।